उस चड़े हुए जल को जब आप थोड़ा सा लेकर आते हो, आपको बतायाता ना कि खाली लुटा नहीं लाना चळीए, खाली कलश, शंकर जी के मंदिर से पाफिस नहीं लाना, शंकर भगवान को चड़ाया, चड़ाने के बाद फ़ोड़ा सा जल हाथ में, या कटोरी में, कलश ने जेल लिया बले दो बून लाओ पर अपने घर पर लेकर उस दो बून जल का भी इस पर कलश के अंदर हाथ की तीन उंगलियां लगा कर अगर तृशूल पर टच करकर मात्र अपने उस कलश के अंदर लगा दिया और वो जल भी अपने अपने घर पर छोड़ दिया ची कि प्रिशूल का इस पर्श एक बहुत अच्छी बात कहना चाहेंगे आपके स्कुमरण में देना चाहेंगे कभी अगर मुका लगे और शंकर भवान का बहुत सुंदर शंगार हो गया और शिवजी पे माला भी बहुत अच्छी चड़िये बेलपतर भी अच्छी चड़िये ततुरा भी अच्छा चड़ा हुआई फूल भी अच्छे चड़े हुआ और आपने देख लिया शिवजी का बहुत अच्छा शंगार हो गया और तुम्हें कभी मुखका लग जाए यहां और तुम्हारे पास में अच्छी सुन्दर सी माला हो पुश्पति तो आप पुजारी जी को या बंडी जी को कह दो या बंडी जी मा नहीं हो शिवजी का अच्छा अगर शिंगार हो तो माला केवल के जिए उस तुम्हारे हाथमें और तुमने देखाब कर शिवजी पर माला चड़ाऊंगा तो उस माला को आप अपने यस्त्राप्ती के लिए अपने आनंद के लिए अपनी उन्नती के लिए आप उसको त्रिशूल पच्छडा सकते हैं